Hello guys welcome back to huhuclub. आज मैं आप लोगों को lok sabha election के बारे में बताने वाला हूं। जैसे आप लोगों को भी पता है, कुछ डिटेल्स में बताना चाहता हूं, ठीक है। जैसे कि अब हमारे कंट्री में और हमारे स्टेट में ऐसा हो गया है कि they are taking particular face, particular face देखकर वो लोग वोट डाल रहे हैं। जैसे हुआ कि मोदी जी का फेस देखेंगे और वोट डालेंगे, जैसे हुआ कि rahul gandhi जी का फेस देखेंगे वोट डालेंगे, ममता banerjee को देखेंगे वोट डालेंगे, अरविंद केजरीवाल को देखेंगे वोट डालेंगे। ये बहुत गलत हो रहा है, ये जो भी हो रहा है बहुत गलत हो रहा है, क्योंकि हम लोगों को इनका फेस देखना चाहिए जो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में बैठे हैं, जो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी में है। फॉर क्या करो, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो काम चला है उसके बारे में ध्यान दो, जो काम चल रहा है, जो कितनी बार आप लोग उसको देखे हैं वो बारे में देखो, उसको देखकर वोट डालो, ठीक है। जिससे कि क्योंकि हमारा प्रेसिडेंट रूल है ही नहीं कि सिंगल फेस देखकर हम लोग वोट डालेंगे। That is very bad what's happening, ठीक है। ये बहुत बड़ी गलती में आ गए हम लोग, क्योंकि ये प्राइम मिनिस्टर डेमोक्रेटिक चलता है इलेक्शन, ठीक है। सब, सारे पार्लियामेंट में बैठकर जितने एमपीज हैं पूरों सब लोग मिलने के बाद एक पर्टिकुलर प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट होता है, ठीक है। He is called a particular prime minister candidate. तो हम लोग क्या करते हैं, एक बंदे का फेस देखकर हम लोग किसी और को डाल दे जो क्रिमिनल रिकॉर्ड रहेगा, क्रिमिनल रिकॉर्ड है उसके पास, बहुत से केसेस होंगे, but what we guys do is हम लोग मोदी जी का फेस देखकर उसको डाल देंगे, rahul gandhi जी का फेस देखकर उसको वोट डाल देंगे। That is not at all right. हमारे को इस तरीके से वोट डालना है कि इस बंदे ने काम क्या किया है, क्या यह हमारे को सपोर्ट करेगा आगे जाकर। क्योंकि हम लोग जाकर अगर हमारे घर पे for example in our area locality, अभी नाले का जो हाईवे है, हाईवे का काम जो सेंट्रल गवर्नमेंट से आता है, we can't go directly to Delhi और जाकर वहां पर पूछ नहीं सकते पार्लियामेंट में कि आओ यहाँ पे रोड डालो। What we can do is हमारा एमपी जहां पर है, we can go ahead there, even if we try we can go there, वहां पे जाके मीटिंग कर सकते हैं, उसको बता सकते हैं कि ये प्रॉब्लम है। हम लोग दिल्ली जाकर डायरेक्ट कुछ हमारा राय रख नहीं सकते, ठीक है। We are not that great people कि हम लोग जाकर कर सके। Middle class family, middle class family, lower middle class and poor class को ध्यान रखकर वोट डालना चाहिए, जिसे भी डाले। वो पांच सौ रुपए लेकर, हजार रुपए लेकर जाकर वोट डालते हैं ना, वो एक दिन में आप लोग पांच सौ रुपए खर्च कर देंगे, बहुत बड़ी गलती है। वो काम मत करो, पैसे लो बट वोट डालना हो तो राइट्स पे डालो, जो सही है उस पे डालो। आज पैसे दे दिया तो पांच साल तुम लोग ही भुगतोगे। रिच पीपल को कुछ फर्क पड़ने वाला है ही नहीं, पुअर पीपल को, middle class, average middle class, lower middle class, उनको ही फर्क पड़ने वाला है। और वोट्स डालने जाओ यार, वोट्स के ना बहुत लोगों को मैंने अपने फैमिलीज और रिलेटिव्स में भी देखा है, मैंने डिबेट किया उन लोगों के साथ, they are not at all interested. मतलब नहीं, वो एक वोट से क्या काम चलेगा। मैं बोलना चाहता हूं कि You should vote ये तुम्हारा राइट्स है, तुम्हारा फ़र्ज़ बनता है वोट डालने का। वोट डालना है तो तुम्हारे पास राइट्स होगा कि तुम पूछ सकते हो। ठीक है, इसीलिए मैं एक छोटी सी बात रखना चाहता था आप लोगों को कि यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर रूल है, डेमोक्रेटिक है तो इस हिसाब से वोट सोच समझ कर डालिए, किसी पर्टिकुलर कैंडिडेट को देखकर मत डालिए, अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो है उसके बारे में जानकारी लीजिए और डालिए वोट। ठीक है, इतना ही बोलना चाहता था। And for more informative videos guys please do subscribe my channel and share this video to whomever your family members and friends who don't want to vote. और जो भी ध्यान में रखते हैं कि मैं पर्टिकुलर आदमी को वोट डालता हूं, उन सबके पास शेयर कीजिए और इस वीडियो को आगे बढ़ाइए। अभी दो दिन आने वाला है इलेक्शन में, so guys please knowledge gain कीजिए and let's vote, let's vote for the right. ठीक है, till then see you guys, thank you.